हेलो फ्रेंड्स वेलकम टू माई यूटूब चैनल आइस गेटविज इस वीडियो में आर्सीसी के आइस 456 के कोडल प्रोविजन को डिटेल में कंसप्ट के साथ डिसकस करोंगा यह सीरीज का पार्ट 44 वीडियो है पुराने वीडियो के लिए आप मेरे यूटूब चैनल की बेसिक अंडेस्टांडिंग हो जाए तो आपको हर चीज रटनी नहीं पड़ेगी और यूटू अबल टू एंसर देपोशन्स सो लेट स्टार्ट सबसे पहले मैं आपको बता देता हूँ कि मैंने पिछले वीडियो में बात की थी कि जो हम रेंफोस्मेंट बार्स में स्प्लाइसिंग करते हैं वो हमारा बेसिकली तीन तरीके होते हैं जो मैंने आपको अलड़ी इलबरेट कर रखा था यहां मैं आपको ब्रीफ कर देता हूँ पहला तरीका था कि हम बार्स को ओवरलैब करेंगे रेंफोस्मेंट बार्स को जिसको हम लैप स्प्लाइस बोलते हैं इससे रिलेट जितने भी प्रोविजन से मैं आपको अलड़ी पिछले वीडियो में जो पार्ट 43 और पार्ट 42 वीडियो है उसमें एक्स्प्लेइन कर च ज्यादा है तो उन बार्स को आपस में वेल्ड करके हम स्प्लाइसिंग कर सकते हैं तीसरा जो मॉडर्ण तरीका है दाट इस मेकैनिकल कनेक्शन जो ये वीडियो है इसमें जो हम बेसिकली प्रोविजन जिनको डिसकस करने वाले हैं उसमें वेल्डिंग ऑफ बार्स और मेकैनिकल कनेक्शन यानि वेल्डिंग स्प्लाइसिंग वेल्डिंग स्प्लाइसिंग के बारे में बात करेंगे और जो स्प्लाइसिंग हम अचीव कर रहे हैं mechanical connection से उसके बारें बात करेंगे तो इसको समझने से पहले मैं आपको कुछ points आपको याद दिला देता हूं कि हमने पढ़ा था कि यू लैप splice है इसको generally हम permit नहीं करते हैं अगर हमारा बार का diameter जो reinforcement not permitted permit कर सकते हैं there are exceptional cases जहाँ पर आप यह permit कर सकते हो पर वहाँ पर आपको यह ध्यान रखना है कि आप confinement के लिए additional spirals दीजिए इसके बारे जिससे related provisions मैं आपको elaborate कर चुका हूं ठीक है अब जो welding splice है इसका use तब आता है जब हमारे bars का reinforcement जो reinforcement bars है उनका size हमारा 36 mm से जादा हो जा रहा है तभी हम prefer करेंगे ध्यान रखना है welding splice तभी उस करेंगे जब हमारा bar का diameter 36 mm होगा तभी हमारी जो welding के लिए contact area मिलना चाहिए welding के लिए वो sufficient होता है otherwise जो हमें design strength चाहिए होगी weld की welded joint की वो नहीं मिलती है ठीक है तो based on the experimental results trial के basis पर यह established किया गया कि हमारा जब बार का diameter 36 mm से जादा होगा तभी हम welding splice प्रफर करेंगे ठीक है तो it is suitable for large diameter bars हम यह कह सकते हैं कि it is suitable for large diameter bars ठीक है तो अब होगा क्या welding से सबसे फायदा important क्या चीज़ है कि जनली हम क्या follow कर रहे है bud welding हम use करते हैं जनली field में तो हम end to end अपने reinforcement bar को रखते हैं और यहां पे इसको weld कर देते हैं ध्यान यह रखना है कि जो हमारे fusion faces है उनको हमें square cut करना है ठीक है और दूसरी important चीज कि जो हमारे जनली बार के sizes होने चाहिए हो same होने चाहिए they should have same diameter जब आप welding splicing कर रहे हो with generally greater than 36 mm ठीक है तो अब what welding के जब आप कर रहे हो जहाँ पे fusion faces आपके same line of center line जो है दोनों reinforcement bars की वो coincide करेगी तो अब आपने जो weld किया उस weld की adequacy कुछ होनी चाहिए कुछ strength होनी चाहिए जिसके लिए हमारा code कुछ provisions देता है जिसके बारे हम बात करने वाले हैं तो जो ये आपने weld किया इसकी design strength चक करने के लिए weld करने के बाद हमारे इस पर tension test perform करते हैं जिसके basis पर हम अपने reinforcement bar का जो अपने joint बनाया weld का उसकी design strength आएगी design strength of weld ठीक है और ये हमारे bars कौन से होंगे ये reinforcement bars होंगे तो जो joint में weld किये जा रहे हैं welded jointed bars reinforcement bars रहते हैं ठीक है तो क्या provisions है वो देख लेते हैं यहाँ पर यही same चीज़ दिखाई हुई है कि कैसे हमारी welding की हुई है bud joints तो सबसे पहला जो clause है that is 26.2.52 यह बात करता है कि उन welds की हमारी क्या strength रखनी है जिससे आप reinforcement bars को जोड रहे हो ठीक है तो the following values में भी used where the strength of weld has been proved by test to be at least as greater as that of parent bar ठीक है तो अगर हमारा based on हमने पढ़ रखा है कि जो splicing है based on the किस nature की force transfer हो रही है nature of force transfer एक reinforcement bar से दूसरे reinforcement bar में किस nature की force transfer हो रही है तो इसके basis पर हमने अपने splices को classify किया था tension splice जहां पर हमारी जो forces है वो tensile nature की transfer हो रही है splicing के थूँ और दूसरा हमारा compression splice compression splice को हम basically end bearing splice भी बोलते हैं जिसके provisions और इसका जो mechanism है load distribution का उसके बारे में बात करेंगे भी इसी वीडियो में तो यह हमारे compression splice हमारे end bearing splice के नाम से भी जानते हैं तो जब आप compression में splicing कर रहे हो या mechanical connection कर रहे हो mechanical connection में basically हम इस तरह के connectors यूज करते हैं जिनको आप couplers बोलते हैं basically यह आजकल जो modern procedures है modern availability है in couplers की उस बहुत सारे couplers available है जिनको मैं भी श्रॉट नाम आपको बता दूगा किस टाइप के couplers available है कि इनकी नाम से आते हैं यह reinforcement में splicing करने के लिए couplers जब आप welding कर रहे हो compression splice है ठीक है तो वहां पर आपको यह ensure करना है कि जो weld की design strength है ध्यान रखना है this is for compression splice design strength of weld जो आपने weld करने वाले है बट weld उसकी जो design strength है वो कितनी रखनी है आपको in case of compression that should be 100% of design strength of जो आप reinforcement bar जिनकी आप welding करने वाले हो compression splice में उसकी जो design strength है इसका मतलब जो weld होगा और जो हमारा reinforcement bars होंगे compression splice के वो हमारे same strength के होंगी तो आपको यह weld उससाब से design करना है ठीक है और उसके according फिर welding करनी है उसके बाद आते हैं कि जब हम tension में splicing कर रहे हैं ठीक है तो tension में splicing basically जो आपकी beams होती है beams में जो आप tension reinforcement provide करते हैं suppose यहाँ पर हमने 6 bars provide किये थे as a tension reinforcement in case of simply supported beam ठीक है तो इसके provisions यह कहते हैं पहला provision यह है कि जो हमारी design strength of weld रहेगा जो आपको weld की design strength रखनी है in case of tension वो आपको रखनी है at least 80% of design strength of welded bars जो आपको reinforcement bars आप weld कर रहे हैं ठीक है इसकी strength का इसकी design strength का 80% strength आपकी tension splice के weld के लिए होनी चाहिए ठीक है दो चीजें हैं यह आप 100% कब रखोगे 80% की जगे design strength of weld in case of tension splice can be 100% वो 100% दो cases में होगी पहला case कि आप जो welding है उसको properly supervise कर रहे हो जो हमारे standard guidelines है reinforcement bar की welding के लिए हो सारे provisions strictly adhere हो रहे है site पे तो उस case में आपको 100% of design strength of reinforcement bar जो आप weld कर रहे हो वो आप लेना है design में ठीक यानि parent bar की 100% strength tension splice के case में भी लेनी है अगर welding supervision है या फिर उस particular cross section पे जहाँ पर आप splicing कर रहे हो यानि अगर कोई simply supported beam है और हमने उसका cross section काटा यहाँ पर ये cross section आया तो उस particular cross section पे हमारे 20% से जादा बार्स welded ना हो 20% of bars at any cross section should not be welded ठीक है तो यह बार्स कौन से tension reinforcement वाले बार्स हैं यहाँ पर compression reinforcement नहीं देखना है विकाज हम यहाँ पर splicing tension reinforcement की बात कर रहे हैं tension reinforcement बार्स शुब नोट भी spliced इसका मतलब अगर हमारे 6 बार्स थे as a tension reinforcement तो 6 का 20% हमारा 1.2 लिख सकते हैं तो उसे 1 यानि एक से जादा बार हमारा यहाँ पर जो है वो हम weld नहीं कर रहे हैं उसको ठीक है तो वहाँ पर जो tension में splicing में हम जो weld कर रहे हैं उस particular member की उस particular reinforcement बार की वहाँ पर आप 100% design strength ले सकते हैं weld की of parent reinforcement बार ठीक है तो यहाँ पर यही चीज लिखी हुई है और अगर mechanical connection है mechanical connection के लिए आपको ध्यान रखना है हमेशा ही जो आपको design strength लेनी है mechanical connection के case में वह आपकी 100% लेनी है mechanical couplers के case में तो यहाँ पर यही चीज मेंशन की गई थी तो मैंने आपको explain की यह आपको ध्यान रखना है तो tension splicing और compression splicing की provisions हैं जब आप weld कर रहे हो welding splice उसके बाद आते हैं हम end bearing splices अभी मैंने आपको बताया कि depending upon the nature of forces हम अपनी splicing को type of splice classify कर सकते हैं तो जो end bearing splice हैं इनको हम कह सकते हैं कि these are also known as compression splicing ठीक है तो यहाँ पर हम देख लेते हैं यहाँ पर मैंने cross section एक basically दिखाया हुआ है एक column है जहाँ पर एक reinforcement bar है जिसकी compression splicing की हुई है ठीक है because यह force transfer हो रही है that is under the action of the compression forces ठीक है तो compression splice में ध्यान रखना है कि जो compression या end splice है वहाँ पर जो load transfer हो रहा है वो दो तैके से हो रहा जो resistance offer हो रहा जो load आ रहा है पहला resistance आप इसको इस तरह समझ लें अगर कि this is the compression splice यहाँ पर यह हमारा compressive force ही आ रहा है तो यहाँ पर concrete जो यह reinforcement bar है ठीक है यह concrete पर bear कर रहा है it is bearing against the concrete यह इसको यहाँ भी समझ सकते हैं कि यह हमारा बार आया यहाँ पर हमने यह बार हमने crank किया हुआ है दो तरीके हैं कि हम straight lap length से इसको cover करें यह cranking करके करें तो यह जो हमारा slope है यह मैंने आपको पिछले वीडियो में बताया था कि compression splice में जो आपकी cranking है वो आप one in six slope से जादा नहीं करेंगे जो बार आप terminate करने वाले हैं और जो बार आपका continue हो रहा है तो यहाँ पर हमारी यह जो reinforcement bar है यह इसके against bear कर रहा है तो हमारा load transfer हो रहा है और bearing से हो रहा है और दूसरा यहाँ पर हमारा concrete के साथ इस reinforcement bar का bond है तो यहाँ पर bond stresses develop हो रही है तो जो bond stresses का distribution pattern है वो कुछ हमारा इस तरह रहेगा ठीक है यह हमारा जैसे जैसे बार हमारा terminate होगा हमारा जो bond stresses हो जीरो हो जाएंगी ठीक है और they are transfer to the connecting bar ठीक है तो यह bond stresses है और यहाँ पर bearing bearing अगर आप देखेंगे तो concrete की bearing में load transfer होगा वो कुछ इसका stress distribution ऐसे होगा ठीक है तो यह stress distribution हो गया तो इसका मतलब यहाँ पर क्या हुआ कि जो compression splice है यानि end bearing splice है वहाँ पर आपका जो stresses load transfer हो रहा है उस समय हमारी दो थरीके की stresses हो रही है एक आपकी compressive stresses हो रही है प्लस tensile stresses हो रही है जो यह tensile stresses हो रही है यह कौन सी stresses हो गई यह मैं आपको बता देता हूँ यह तो आपकी compressive stresses जो bearing हो रही है जो reinforcement आपका बियर कर रहा है concrete के अगेंस्ट उसकी वजह से compressive stresses हो रही है और tensile stresses हो रही है bursting force की वजह से bursting force कैसे हो रही है कि आप इस पर load apply कर रहे है ठीक है तो हो क्या रहा है जब load apply करेंगे there will be tendency of the reinforcement to bulge the concrete अगर हमारा पास यह cover available था concrete का यह concrete का outer surface है column का तो यह जो हमारा cover था ठीक है उसको यह damage करने की कोशिश करेगा there will be nature of tensile forces कुछ इस तरह के crack patterns आपको देखने को मिलेंगे जब आप columns में splicing कर रहे होगे जहांपे तो basically जो यह आपका tracking है जो bursting force की वज़े से हमारा जो cover वाला portion है वो बाहर spell कर रहा है इसको कहते हैं हम side face blowout ठीक है तो इसके लिए कुछ हमारे American code standards ने provisions दीए आपने IS code इस बारे में नहीं बात कर रहा है तो मैं आपको बता देता हूं कि इस case में जब आप compression splicing कर रहे हो side face blowout and this is the transverse reinforcement ठीक है और जो हमारी tension splice थी tension splice में हमारा जो force transfer होता है tensile stresses की वज़ेस होता है वहाँ पर हमारी stresses होंगी they will be biaxial tensile stresses तो यह द्यान रखना है आपको nature of forces को आपको understanding में helpful होगा ठीक है तो जो compression splice है ठीक है तो compression splice के case में जैसे ही आपने compression splice बोला तो यहाँ पर जो आपकी lab length है this should be greater than or equal to development length और because यहाँ पर हमने assume किया कि हमारा compression से low transfer हो रहा है तो that should be greater than or equal to 24 times the diameter of bar जो की हमारा development length है compression bar के लिए तो यह चीज़ इंस्टोर करना है कि lap length भी हमारी मेट आउट हो और जो transverse reinforcement आप provide कर रहे हो compression splice के साथ साथ उसमें जो spacing है वो हमारी four times the diameter of the reinforcement bar से कम हो ठीक है तो यह provisions हमारे कुछ end splicing की है अब यह देख लेते हैं कि जो end bearing जैसा नाम suggest कर रहा है end bearing splice बोल रहा है compression splice को शैल भी यूज़ तभी यूज़ करना है जब आपकी जो reinforcement bar से वो compression में हो और ध्यान रखना है because यहां पर bearing से हमारा low transfer हो रहा है bond stresses के साथ तो वहां पर जो ends है बार के वो square cut होने चाहिए ठीक है square cut होने से हमारा stress concentration होगा वो नहीं होगा avoid stress concentration on concrete हम यह चीज़ ensure करेंगे कि square cut हो हमारे बार के cut में tapering ना हो ends में so that concentric bearing ensured by suitable devices ठीक है तो यही चीज़ यहां पर भी लिखा हुआ मैंने this involves square cutting the ends and welding the bar ends to suitable bearing plates that are embedded with the concrete cover ठीक है यह कुछ provisions है जो आपको ध्यान रखने है और कुछ mechanical splices मैंने आपको बताया कि जो mechanical splicing products available है market में जिन्हें हम mechanical couplers के नाम से बोलते हैं American institute ने कुछ नाम suggest किये हैं cold swased steel coupling sleeve extruded steel coupling sleeve hot force steel coupling sleeves grout filled coupling screws तो basically यह इस टाइप के products mechanical couplers के नाम से available हैं जो की basically हमारे क्या करते हैं reinforcement bar की cost reduce कर सकते हो because हमारी वहाँ पर overlap करने की जरूरत नहीं पड़ती इस तरह आप देख पा रहे हैं यहां पर कि कैसे यूज किये गया mechanical couplers आप staggering करके भी उन्हें यूज कर सकते हो ठीक है और end to end bearing में भी आप इनको यूज कर सकते हो यहां पर देख रहे हैं एक बार यह terminate हो रहा है यहां पर आपने mechanical coupler fit किया दूसरे पर दूसरा reinforcement bar इस तरह आपके आप और दूसरी चीज़ आप देख रहे हो कि यहां पर भी स्टागरिंग है ठीक है तो वह स्टागरिंग वाला concept आपने पीछली वीडियो में मैंने आपको बताया हुआ है ठीक है तो यह कुछ important concepts थे next video में further concepts discuss करूंगा I hope मेरे वीडियो आपको पसंद आया होगा thank you and all the best